समाजशास्त्री क्लास में आपका एक बार फिर स्वागत है। Myself Ashok Kumar, associate professor, government Dungar college, Bikaner. आज का अपना विषय है सामाजिक स्तरीकरण। सामाजिक स्तरीकरण का अर्थ एवं परिभाषाएँ। आदिकाल से ही मानव समाज में असमान असमानता व्याप्त रही है। ऐसे समाज में जहाँ उसके सदस्यों में वास्तविक रूप में समानता हो और स्तरीकरण का अभाव हो, एक कोरी कल्पना है। मानव समाज के इतिहास में ऐसी स्थिति में, ऐसी स्थिति कभी नहीं रही है। प्रसिद्ध समाजशास्त्री समनर की मान्यता है कि इतिहास में कभी भी ऐसा समय नहीं रहा जिसमें वर्ग घृणा उपस्थित नहीं रही हो। अनेक मानव शास्त्रियों ने आदिम समाजों में समानता का उल्लेख किया है, किंतु उनमें भी आज के समय, आज के समाज की भांति सामाजिक विषमता के आधार पर समाज में उच्चता और निम्नता का भेद आवश्यक, अवश्य रहा है। अन्य शब्दों में स्त्री स्तरीकरण समाज के समूह एवं सदस्यों के विभिन्न स्तरों में बांटने की प्रक्रिया ही सामाजिक स्तरीकरण है, कहा है। सामाजिक स्तरीकरण के द्वारा समाज में कार्य विभाजन करके सामाजिक एकता एवं संगठन को बनाए रखा जाता है और योग्यता तथा बुद्धिमान व्यक्तियों को प्रोत्साहन दिया जाता है। प्रत्येक समाज में स्तरीकरण के लिए पदस्थ और अर्जित दोनों ही आधार पर पाए जाते हैं। पदस्थ और अर्जित परिस्थिति अपने पिछले अध्याय, पिछले लेक्चर में इन दोनों को विस्तार में आपको बताया गया था। अब अपने बात करते हैं समाज स्तरीकरण का अर्थ क्या है। समाज स्तरीकरण समाज को उच्च एवं निम्न वर्गों में विभाजित करना और स्तर निर्माण करने की एक व्यवस्था है। क्या है? उच्च और निम्न वर्गों में विभाजित करने और स्तर निर्माण करने की एक व्यवस्था है। स्तरीकरण शब्द समाजशास्त्र में भूगर्भ भूगर्भ शास्त्र से लिया गया है। भूगर्भ शास्त्र में मिट्टी व चट्टानों को विभिन्न स्तरों में बांटा जाता है। समाज में भी उसी प्रकार की अनेक सामाजिक परतें पाई जाती हैं। प्रत्येक समाज अपनी जनसंख्या को आय, व्यवसाय, संपत्ति, जाति, धर्म, शिक्षा, प्रजाति एवं पदों के आधार पर निम्न एवं उच्च श्रेणियों में विभाजित करता है। प्रत्येक विभाजन एक परत के समान है और भी ये सभी परतें जब उच्चता एवं निम्नता के क्रम में रखी जाती है तो समाज स्तरीकरण के नाम से जानी जाती है।
सामाजिक स्तरीकरण की विभिन्न समाजशास्त्रियों ने अलग अलग रूप से परिभाषाएँ दी हैं, जिनमें प्रथम है जिन्सवर्थ। जिन्सवर्थ के अनुसार सामाजिक स्तरीकरण समाज का उन स्थायी समूह तथा अथवा श्रेणी में विभाजन है जो कि आपस में श्रेष्ठ श्रेष्ठता एवं अधीनता के संबंधों द्वारा संबंधित होते हैं। इसी प्रकार दूसरी परिभाषा है रेमंड मूरे के अनुसार सामाजिक स्तरीकरण उच्च स्तर एवं निम्न स्तर सामाजिक इकाइयों में समाज का क्षैतिज विभाजन है। अगली नेक्स्ट परिभाषा है सादरलैंड के अनुसार सामाजिक स्तरीकरण केवल अंत्यक्रिया अथवा विभेदीकरण की ही एक प्रक्रिया है, जिसमें कुछ व्यक्तियों को दूसरे व्यक्तियों की तुलना में उच्च स्थिति प्राप्त होती है। इतनी परिभाषाएँ हैं जिन्सवर्क जिन्सवर्थ के अनुसार, रेमंड मूरे के अनुसार, सादरलैंड के अनुसार। उपयुक्त परिभाषाओं से स्पष्ट होता है कि सामाजिक स्तरीकरण द्वारा समाज विभिन्न उच्च और निम्न समूहों में विभाजित एवं व्यवस्थित होता है तथा यह समूह परस्पर एक दूसरे से जुड़े होते हैं और सामाजिक एकता बनाए रखते हुए समाज में स्थिरता कायम रखते हैं। अब अपने बात करते हैं समाज स्तरीकरण एवं विभेदीकरण। सामाजिक स्तरीकरण को अधिक स्पष्ट समझने के लिए विभेदीकरण की अवधारणा को समझ लेना ही भी आवश्यक है। सामाजिक विभेदीकरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्तियों और समूह को कुछ मूर्त आधारों पर, कुछ मूर्त आधारों पर विभाजित किया जाता है। उदाहरण के लिए यदि आयु, लिंग, बुद्धि, व्यक्तित्व, धर्म, प्रजाति, शिक्षा, भाषा एवं संपत्ति आदि के आधार पर व्यक्तियों को अनेक वर्गों में विभाजित कर दिया जाए तो इस प्रक्रिया को हम सामाजिक सामाजिक विभेदीकरण कहेंगे। सामाजिक विभेदीकरण भी समाज में आदिकाल से चला आ रहा है। प्राचीन समय से ही आयु, लिंग एवं धर्म, रंग के आधार पर व्यक्तियों में भेद किया जाता था, किया जाता रहा है। सामाजिक विभेदीकरण का अर्थ स्पष्ट करते हुए लिमले, प्रसिद्ध समाजशास्त्री लिमले लिखते हैं, विभेदीकरण से हमारा अर्थ उस प्रक्रिया से है जिसके द्वारा व्यक्ति विभिन्नताओं विभिन्नताओं को, विभिन्नताओं का पोषण करते हैं और उन्हें एक साथ रखने में एडजस्ट के विभिन्न पादकों की तरह एक पूर्ण समन्वय युक्त संपूर्ण की रचना होती है।
विभेदीकरण की दो पाँच विशेषताएँ बताई गई हैं। नंबर एक, विभेदीकरण एक तटस्थ अवधारणा है जिसमें उससे श्रेष्ठ एवं निम्नता के भाव प्रकट नहीं होते। उदाहरण के लिए हम लोगों को उनके लिंग के आधार पर स्त्री व पुरुषों में तथा आयु के आधार पर बालक, युवा और वृद्धों में विभाजित करते हैं तो यह विभेदीकरण कहलाएगा। इससे यह स्पष्ट नहीं होता कि स्त्री व पुरुष, बालक, युवा एवं वृद्ध में कौन श्रेष्ठ है और कौन निम्न है। नंबर दो, सामाजिक विभेदीकरण एक जागरूक प्रक्रिया है। सामाजिक सामाजिक विभेदीकरण एक जागरूक प्रक्रिया है। इसका अर्थ है समाज का प्रत्येक व्यक्ति विभेदीकरण के प्रति जागरूक है। हर व्यक्ति यह जानता है कि वह लिंग, आयु, रंग एवं अन्य आधारों पर दूसरों से भिन्नता रखता है। नंबर तीन, सामाजिक विभेदीकरण का निर्धारण बाह्य एवं स्पष्ट कारकों द्वारा किया जाता है। उदाहरण के रूप में लिंग, आयु, प्रजाति, सामाजिक प्रतिष्ठा एवं सामाजिक प्रगति के आधार पर हम व्यक्तियों में परस्पर भेद कर सकते हैं। ये आधार ही विभेदीकरण को विकसित करते हैं। नंबर चार, सामाजिक विभेदीकरण अव्यक्तिक है। इसका संबंध समूह व समाज को विभिन्नता के आधार पर विभाजन करने से है। इसमें विरोध या संघर्ष पैदा करने से नहीं होता। नंबर पाँच, विभेदीकरण एक सार्वभौमिक प्रक्रिया है। विभेदीकरण एक सार्वभौमिक प्रक्रिया है। यह आदिकाल से सभी समाजों में व्यक्त रही है या पाई जाती है। ये पांच विशेषताएं हैं सामाजिक स्तरीकरण एवं विभेदीकरण की। नंबर एक क्या था? विभेदीकरण एक स्पष्ट प्रक्रिया है। नंबर दो, सामाजिक विभेदीकरण एक जागरूक प्रक्रिया है। नंबर तीन, सामाजिक विभेदीकरण का निर्धारण बाहरी एवं स्पष्ट कारकों द्वारा किया जाता है। नंबर चार, सामाजिक विभेदीकरण अव्यक्तिक है। नंबर पाँच, विभेदीकरण एक सार्वभौमिक प्रक्रिया है। अब अपने बात करेंगे सामाजिक स्तरीकरण की आवश्यकताएं। सामाजिक स्तरीकरण की आवश्यकताएं क्या हैं? मानव ने आदिकाल से ही मानव मानव ने आदिकाल से ही समाज में समानता पैदा करने एवं भिन्नताओं को समाप्त करने का प्रयास किया है। समाजवादी समाज की स्थापना उसकी एक कल्पना पर निर्भर है, किंतु वास्तव में ऐसे समाज की स्थापना संभव नहीं है, क्योंकि सामाजिक संरचना का निर्माण सामाजिक संरचना का निर्माण विभिन्न उच्च एवं निम्न परिस्थितियों से होता है। इन परिस्थितियों पर विभिन्न व्यक्तियों को बिठाकर उनसे कार्य लेना पड़ता है। विभिन्न परिस्थितियों को धारण करने के लिए भिन्न भिन्न योग्यताएँ वाले व्यक्तियों की आवश्यकताएँ होती हैं और पदों के अनुरूप कार्य करने की प्रेरणा भी लोगों को देनी होती है। इसके लिए समाज में स्तरीकरण को जन्म देना होता है। दूसरे शब्दों में सामाजिक स्तरीकरण लोगों को पद प्राप्त करने एवं उनके अनुरूप भूमिका निभाने की प्रेरणा देता है। समाज में सामाजिक स्तरीकरण की आवश्यकताएँ निम्न कारणों से उत्पन्न होती हैं। दो कारण बताए हैं। नंबर एक, समाज अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए विभिन्न पदों की रचना करता है। क्या करता है? समाज अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए विभिन्न पदों की रचना करता है। विभिन्न पदों के लिए विभिन्न प्रकार की योग्यता एवं क्षमताओं की आवश्यकता होती है। किसी पद के लिए अधिक प्रशिक्षण देना होता है तो किसी के लिए कम। कोई पद अधिक ज़िम्मेदारी वाला होता है तो कोई कम। पद एवं दायित्वों के अनुसार ही समाज लोगों को कम या अधिक पुरस्कार प्रदान करता है। इसी कारण समाज में भेदभाव एवं उच्चता निम्नता का क्रम पैदा होता है और समाज विभिन्न स्तरों में वियुक्त हो जाता है। इस सामाजिक स्तरीकरण को रोक, रोका नहीं जा सकता। यहाँ यहाँ तक कि साम्यवादी देशों में भी पदों एवं दायित्वों को भिन्नता के अनुसार पुरस्कारों में भिन्नता पाई जाती है और वहाँ पर सामाजिक स्तरीकरण देखने को मिलता है। नंबर दो, दूसरी बात यह है कि प्रत्येक पद पर ऐसे व्यक्ति बिठाने होते हैं जो अपने पद के उत्तरदायित्वों को अच्छी तरह से निभा सकें। परिश्रम एवं लगन द्वारा अपने कर्तव्यों का पालन कर सकें। इसलिए ही समाज विभिन्न पदों के लिए विभिन्न प्रकार के पुरस्कारों की व्यवस्था करता है और लोगों को उनकी योग्यता, बुद्धि एवं रुचि के अनुसार विभिन्न पद प्रदान करता है। इस प्रकार पदों का विभाजन एवं प्रत्येक पद के लिए विभिन्न विशिष्ट पुरस्कार समाज का आवश्यक अंग है और इसे ही सामाजिक स्तरीकरण कहते हैं। सामाजिक स्तरीकरण के दो आवश्यक तत्व बताए हैं। जब जब किसी समाज में विभिन्न पद हो या उससे संबंधित अधिकारों एवं पुरस्कारों में असमानता हो तो समाज में सामाजिक स्तरीकरण पैदा होना स्वाभाविक है। सामाजिक सामाजिक स्तरीकरण के द्वारा ही समाज यह विश्वास दिलाता है कि सबसे अधिक महत्वपूर्ण पदों पर योग्य व्यक्तियों को रखा जाए। इस प्रकार व्यक्तियों में निहित योग्यता एवं बुद्धि की विभिन्नता को समाज संस्थागत रूप देता है।
आपने बात की थी सामाजिक स्तरीकरण का अर्थ, उसकी विशेषताएं, नहीं उसकी परिभाषाएं, समाज स्तरीकरण विभेदीकरण, समाज स्तरीकरण की आवश्यकताएं। अब नेक्स्ट क्लास में अपने बात करेंगे सामाजिक स्तरीकरण की विशेषताएं क्या हैं।